आपको फिजिस का चैप्टर टेन का अब्जेक्ट करने जा रहा हूं चैप्टर टेन का नाम है त्रंग प्रकास की जड़ी आप हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने देशतों सभी शेयर जरूर करें चलिए चैप्ट करते हैं पहला कोस्टन है कि किसी बिंदुवत सुरोत से परीमित दू यहां जो आपका समतल धूरूवित परकास देता है वह है क्या टर्च क्रिस्टल और और यह दोनों देता है इसलिए और बी दोनों चलिए नेक्ट कोस्टन देख रहते हैं कि यंग परियोग में यदि परकास की त्रंग दैर दूग नहीं कर दी जाए तो फिरिंज की चोरा हो जाएगी वह दूग नहीं हो जाएगी इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी नेस्ट कोश्चन है कि निम्लिखित में से कौन सा कथन सत्य है या सही है तो यहां जो आपका कथन सत्य है वो है कि वेव फ्रंट समान कला में कंपित होने वाली बिंदू का लोकस है यह भी आपका सही है और त्रंग दैर समान कला में कंपित हो रहे हैं दो कलांतर के कनों की बीच की दूरी है यह भी आपका सही है और दो सुरोतों को कोहेरेंट होने के लिए उनकी आविर्थिया समान होने चा कि तरंग दैर की दो एक वर्नी परकास तरंगों के मद संपोसी व्यति करने तू पथांतर होना चाहिए तो यहां जो आपका पथांतर होना चाहिए वह एन लेम्डा होना चाहिए इसलिए आपका राइट ओप्षन हो जाएगा एक डेस्ट कोस्टन है कि निम्न लिखित में कि तरंगों के दो सुरोत कला संबंद कहे जाते है यदी तो यहां पे जो है वह सही कथन है कि दोनों समाद त्रेंग दरजे की तरंगे जिसमें जिनमें नियत कलांतार रहता है उत्पन करते होंगे यह आपका सही है इसलिए आपका राइट ओप्षन जो है वह हो जाएगा कि तरंगे होती है तो हाइगेंज के अनुसार जो है परकास की तरंगे होती है वह आपका यांत्रिक और अनुदारे होती है इसलिए राइट ओप्षन जो है वह हो जाएगा आपका ए चले नेक्ट कोशन देख लेते हैं कि दो कला संबंध एक वर्नी परकास पुझ जिनकी तिवरताओं का अनुपात चार इस्ट वन है एक दूसरे पर अध्यारोपित है महत्तम आर नियूंतम तिवरताओं का अनुपात होगा तो यहापे नो अनुपात एक हो जाएगा इसलिए आपके राइट ओप्षन जो है वह जाएगा डी चलिए नेक्ट कॉस्टन देख लेते हैं कि जिवास्म की आयू पता की जाती है तो जिवास्म की आयू जो पता की जाती है आपका वो जो है ओप्षन वो है कारवन डेटिंग यहापे जो आपका जिवास्म की आयू जो पता की जाती है वो आपका कारवन ड कुई प्रयोग में संपोसी व्यतिकरण उत्पन करने वाली तरंगों के बीच पथांतर का मान नहीं होता है तो यहां पर आपका पथांतर का मान नहीं होता है वो 2N कि प्रकट किया जाएगा इसलिए आपका राइट ऑप्षां जो है वह हो जाएगा टूकर चनली क देख लेते हैं कि दुईतियक तरंगिकाओं की आवधार्णा दिगई थी वहां नहीं हो जायाएगा सीने क्यों एक पतले film की रंग का कारण है तो एक पतले फिल्म के रग का कारण जो है वा व्यतिकरन है इसलिए आपके राइट ओप्षन हो जाएगा B ये फिल्म के रंग का कारण इसलिए आपके राइट ओफ सब्साइक है जो अनुपात है करती है अधिक्तम तथा नियुंतम तिव्रताओं का अनुपात होगा तो यहां पर आपका जो अनुपात हो जाएगा वह चार अनुपात एक हो जाएगा इसलिए राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा किनारे से मूरती है तो यहां पर आपका हो जाएगा समान चौराई की नहीं होती है इसलिए आपका राइट ऑप्शन जो है वह हो जाएगा वह जाएगा किनारे से मूरती है तो यह किरिया कहलाती है तो यह किरिया जो कहलाती है वह वीवर्तन कहलाती है इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वह परिवर्तित रहेगी नहीं बदलेगी इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी नहीं के दूइक रेखा छिद्र परयोग में स्लीटों के बीच अंतराल आधा एवं स्लीट वह परदे के बीच की दूरी दूगुनी करने पर फिरिंजों की चौराई होगी तो यहाँ पर जो आपको फिरिंजों की अधक थे वह थे नियूटन जी इसलिए आपका राइट ऑप्शं जो है वह जाएगा आपका बीचा रेकासिक प्त बराबर होता है तो परकासिक पर प्त बराबर जो होता है वो आपका प्रकासिक पत्त जो बरावर होता है वो आपका यहां पर हो जाएगा अपवर्तनांग गुने पत्त लंबाई जो है यह हो जाएगा इसलिए आपका राइट ओप्शन हो जाएगा ए चलिए next question देख लेते हैं कि जिस घटना से परकास तरंगों की परकीरती निर्विबाद रूप से अनुप्रस्त सीधी होती है वह है तो वह जो हो जाएगा आपका धुरुवन हो जाएगा इसलिए right option हो जाएगा आपका C नेक्स कोस्टन है कि परकास किस परकार के कमपनी से बनता है तो परकास जो आपका बनता है वह विद्धूत और चुमबक्य छेतिर से बनता है इसलिए आपका right option हो जाएगा C. नेक्स कोस्टन देख लेते हैं कि स्वस्त आख की विवेदन सीमा होती है तो स्वस्त आख की विवेदन सीमा जो हो जाएगी आपकी वह हो जाएगा वन डैस इसलिए आपका right option हो जाएगा चलिए next question देख लेता है कि बिनासी व्यतिकरन के लिए पथांतर होना चाहिए तो बिनासी व्यतिकरन के लिए पथांतर जो होगा वो 2N प्लस 1 इंटू लिम्डा बटा 2 होगा इसलिए right option आपका हो जाएगा B next question है कि काज की एक पत्तिका पर परकास कीरन साथ डिगरी के कोन पर अपतित होती है यदि प्रावर्थी तथा वर्तित किरने प्रस पर लंबत हो तो पदार्थ का अफ वरतनांक होगा तो पदार्थ का वर्तनाक रूट 3 हो जाएगा इसलिए राइट आपका हो जाएगा बी नेश्क कोस्टन है कि न्यूटन के अनुसार परकास का वेग है तो न्यूटन के अनुसार परकास का वेग जो है कि वायू की अप्रिक्षा जल में अधिक होता है इसलिए right option आपका हो जाएगा A next question है कि साबुन का बुलबुला सुरे के परकास में रंगिन दिखाई देता इसका कारण है तो इसका कारण जो है वो परकास का आपका व्यतिकरन है इसलिए आपका right option हो जाएगा वो हो जाएगा C चलो ये next question देख लेते है कि तो फ्रिंज की जो चौराइए हो जाएगी वहाँ जाएगा आपकर दार के अनुकरमानुपाती इसलिए आपका राइट ओप्षन होगा ए नेक्स्कोश्चन है कि व्यतिकरंट्रीन्य होती है तो ब्यतिकरंट्रीन्य कि चौराइए कि होती है वह वथिए सब्सक्राइब और चलिए आज के वीडियो में बस इतना प्रकाइब नहीं है तो दोस्तों भी सब्सक्राइब और जरूर करें चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में